वैसे तो हम ये एडवाइस करते हैं कि संगति अपनी अच्छी रखनी चाहिए, लेकिन Randy Orton के लिए मैं बोलना चाहूंगा भाई अपनी संगति थोड़ी बिगाड़ो, क्योंकि ऐसे तो तुम बिगड़ते जा रहे हो। Okay, hello chatters, my name is Rohit and you are watching Wrestle Chatter. तो इस वीडियो में आज बात करेंगे smackdown के शो के बारे में, पूरा रिव्यू रिएक्शन है ये। तो भाई उसके लिए अगर आप इस वीडियो को अभी लाइक कर दोगे तो बहुत अच्छी बात हो जाएगी। सबसे पहले जो smackdown की स्टार्टिंग है वो Randy Orton करते हैं। Randy Orton को जो आज रिएक्शन मिलता है वो माइक पे बोलने भी जाते हैं, तब भी रैंडी के चैंट लग रहे थे। तो Randy Orton ये सारी चीज़ें देख के जो है हमेशा ही बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं, क्योंकि अब वो प्रोफेशनल रेसलिंग को ऐसा लग रहा है पहली बार सबसे ज़्यादा एंजॉय कर रहे हैं, जब उनके फैंस अभी उतना ही उनको देख के एंजॉय नहीं कर पा रहे, वो एक अलग बात है। Randy Orton कहते हैं कि मैं गिनती गिनती गिन सकता हूँ उन लोगों की जिन लोगों जिन लोगों पे मैं ट्रस्ट कर सकता हूँ, और Cody Rhodes उनमें से एक नाम है। लेकिन यहाँ पर अब एक Randy Orton को प्रॉब्लम हो गई है। वो कहते हैं कि बड़ा हार्ड है ये देखना, बड़ा अजीब सा है कि Cody Rhodes बंदा roman reigns के साथ टैग टीम मैच करने वाला है बैड ब्लड में, तो इसके लिए मुझे एक एक्सप्लेनेशन चाहिए Cody Rhodes से। और ऑब्वियसली अब वो Cody Rhodes को यहाँ पे कॉल आउट करते कहते भाई आजा चल बता तेरा क्या मुद्दा है। Cody Rhodes ने अपनी वही शाही एंट्रेंस करी, क्राउड का अच्छा रिएक्शन उनको मिलता है और बोलते हैं what do we want to talk about, क्योंकि आज तो भाई उनके पास एक मुद्दा है बात करने के लिए कि वो कैसे एक्सप्लेन करेंगे। और सिंपली जो एक्सप्लेनेशन था Cody Rhodes का, वो कहते हैं कि मैं एक बेवकूफ़ दिखना पसंद करूंगा ज़्यादा एक डरपोक दिखने से, क्योंकि बेवकूफ़ मतलब फूल वाली टर्म उन्होंने आज खुद के लिए यूज़ कर दी भाई। बहुत सारे लोग उनको इस चीज़ के लिए क्रिटिसाइज़ करते हैं और कहते हैं कि क्योंकि roman reigns ने मुझे अपना वर्ड दिया है और वो मैन ऑफ the word है, मैन ऑफ his word है, तो इस वजह से मैं roman reigns की बात मान रहा हूँ। मतलब बात यह है कि वो कहते हैं ना क्योंकि भाई तू मेरे को देखेगा मैं तुझे देख लूँगा, मतलब दोनों हम एक दूसरे के साथ रहेंगे, जो उन्होंने वो सिनेमैटिक प्रोमो में बोला था। इसी वजह से मैंने roman reigns, क्योंकि वो सही बात बोलता है, तो मैं जो है roman reigns के साथ टीम बना रहा हूँ। और जब ये सारी बातें Cody Rhodes बोल रहे थे तो ओटीसी के लाउड चैंट्स भी वहां पर सुने जा सकते थे। इसके बाद वो बोलते हैं कि मैं मैं यहाँ पे भी एक लेजेंड किलर के साथ खड़ा हूँ, और वो Solo Sikoa को रेफर करते हैं कि एक ऐसी चीज़ है जो कि बढ़ गई है, अब उससे भी किल करने की बारी आ गई है। और इन सारी बातों को बोलते हुए Cody Rhodes कहते हैं कि अब मुझे लगता है कि तुम्हें कोई प्रॉब्लम होनी नहीं चाहिए। Randy Orton इस पर हैंडशेक करते हैं और साथ में बोलते हैं कि कोई प्रॉब्लम तो नहीं है जब तक तुम सच में जब तक तुम सच में किसी एक प्रॉब्लम को ना बना दो। अब इस लाइन को याद रखना, क्योंकि ये चीज़ आपको स्टोरी लाइन में अभी जब प्ले होती हुई दिखेगी तो शायद हमको Randy Orton की कुछ वो वाली जो साइड है ना जिसके लिए हम उनको जानते हैं वो नजर आएगी यहाँ पे। इसके बाद भाई साहब मेन हीरो निकल के आता है। इन दोनों लोगों के बीच में मेन हीरो मैं Kevin Owens को नेम दे रहा हूँ, क्योंकि उस बंदे का है भाई कैरेक्टर। ये तो भैया दोनों भाईचारा निभा रहे हैं अपना। Cody Rhodes तो वैसे ही एक मतलब जब से आए हैं तब से वो रिस्पेक्ट रिस्पेक्ट के गाने गाते हैं। Randy Orton को भी उन्होंने बिगाड़ के रख दिया। अब Kevin Owens आते हैं और Kevin Owens को तो भाई सीधा सीधा प्रॉब्लम है। Kevin Owens को कुछ बोलने का तो मौका मिला नहीं, Solo Sikoa अपनी ब्लड लाइन के साथ यहाँ पे एंट्रेंस कर देते हैं। और आज WWE ने ऐसा एडवर्टाइज किया था कि ट्राइबल चीफ Solo Sikoa वापस आ रहा है, तो क्योंकि एक हफ्ते वो आया नहीं था तो वही मुझे बड़ा अच्छा लगा। Solo Sikoa कहते हैं इससे पहले मैं कुछ भी बोलूं भाई ओक्लाहोमा सबसे पहले तुम मुझे एक्नॉलेज करो, और जैसे उन्होंने बोला भाई बहुत तगड़ी वाली उनको बू मिलती है। इसके बाद वो सीधा सीधा बोलते हैं Cody Rhodes से कि भाई देख तू तू रोमन रेंस के साथ टैग टीम मैच इसीलिए कर रहा है क्योंकि तुझे पता है कि ये दोनों बंदों का अगर तू साथ रखेगा तो तो ब्लड लाइन के अगेंस्ट से कुछ नहीं करने वाले, क्योंकि जितनी बार भी आए हैं हमने जो है इन दोनों ही बंदों को बजाया हुआ है। और जब ये बात सुनी तो भाई Kevin Owens जो पहले से ट्रिगर हुए पड़े थे Cody Rhodes से, वो और ज़्यादा ट्रिगर हो जाते हैं। Kevin Owens कहते हैं भाड़ में जाए भाई तेरी बात है, तो क्या बोल रहा है, किसी को सुनना भी नहीं है। और आज टैग टीम मैच होगा Solo Sikoa Jacob Fatu versus Kevin Owens and Randy Orton. अब इसमें बीच में Cody Rhodes भाई साहब टपकने ही वाले थे और इतना सेटिस्फैक्ट्री आंसर दिया ना, मतलब जवाब दिया या काटा जो भी आपको बोलना हो। Cody Rhodes कहते हैं ओह टैग टीम मैच है, हम यहाँ पे तीन बंदे खड़े हैं, वही भाई घिसी पिटी ये लाइन भाई बैन कर दो तुम कि हम दो बंदे हैं तुम तीन बंदे हो, ये मैच कर लेंगे तीन सिक्स मैन, भाई ये सब मत बोला करो यार, ये इतना ज़्यादा बोरिंग लगता है, ऐसा लगता है विंस फिर से बैठ चुका है बैक स्टेज। Cody Rhodes बोल रहे थे और उस पर क्या कट मारा Kevin Owens ने, कहते हैं नहीं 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 भाई तू रहने दे, तेरे को मिल रहा है ना रोमन रेंस के साथ मैच, तू वहाँ पे अपनी जो टैग टीम है उसको चलाई हो, यहाँ पे हम करेंगे अभी match Randy Orton Kevin Owens versus Solo Sikoa and Jacob Fatu वाला। बस क्या था, फिर Cody Rhodes की बोलती बंद हो जाती है। अब खुद देख लो भाई यहाँ पे ये कैसा कैरेक्टर है, Cody Rhodes Champion है, उसकी चैंपियनशिप को कोई भाव ही नहीं मिल रहा है इस समय। ये डब्ल्यू डब्ल्यू को अपनी बुकिंग में चेंज करने की जरूरत है भाई बहुत ज्यादा। कब एक दो हफ्ते के लिए कभी ऐसा लगता है वाह भाई Cody Rhodes का कैरेक्टर, हाँ अब कुछ लग रहा है, अब इस बंदे के अंदर कुछ वो जो चिंगारी है वो दिखी, फिर अचानक से पता नहीं क्या कर देते डब्ल्यू डब्ल्यू उनके साथ, तो जो भी है अभी तो फिलहाल Kevin Owens बहुत बढ़िया कैरेक्टर लग रहा है भाई मुझे Randy Orton और Cody Rhodes से वे बेटर। अभी Randy Orton तो किसी और चीज़ के लिए बिल्ड हो रहे हैं तो फिर भी यहाँ पे थोड़ा सॉफ्ट रहा जा सकता है, बट Cody Rhodes के लिए एज चैंपियन थोड़ा सा यहाँ पे भाई अब डब्ल्यू डब्ल्यू को और अपना जो भी प्लान है उसको जल्दी से जल्दी करने की जरूरत है। इसके बाद नाया जैक्स होती है बैक स्टेज से, और भाई अच्छा नहीं लगा यार आज टिफनी स्ट्रैटन को गले से जैसे पकड़ के उन्होंने दबा दिया, क्योंकि आज बेली और नेओमी दोनों का मैच है। नाया जैक्स को लग रहा था कि एक बंदी तो जाएगी, लेकिन अब तो ये नंबर वन कंटेंडर के लिए लड़ रहे हैं, तो उन्होंने सारा जो इस चीज़ का ठीक रहा है वो कि टिफनी स्ट्रैटन के सर पर फोड़ दिया। और टिफनी स्ट्रैटन को भी आज लग रहा था यार ये मेरे साथ थोड़ी ज़्यादती हो रही है ज़्यादा, अब तक तो चलो फिर भी ठीक था, तो शायद उनके बीच में भी जो स्प्लिट है वो बहुत जल्दी आ सकता है और उस पर रिएक्शन मुझे लगता है बहुत सही होगा क्योंकि टिफनी को तब सपोर्ट अच्छा मिलेगा। इसके बाद बेली वर्सेस नेओमी का मैच होता है, डिसेंट अच्छा मैच था, देख लो बस जाके भाई क्या ही बोलूँ और इसके बारे में ज़्यादा। फ्लाइंग एल्बो के साथ एंड में बेली ने मैच को जीत लिया। आज बेली के एंट्रेंस पर उनका म्यूजिक डैमेज कंट्रोल वाला बच गया था, पता नहीं क्या था वो जो भी था बैक स्टेज से फिर। लेकिन बेली और नेओमी के बीच में टेंशन ऐसी कुछ भी नहीं है, वो कहती हैं कि हाँ भाई चल ठीक है तू जीत गई तो जीत गई, अब जाके नाया जैक्स से लड़ना, तो ऐसा हिसाब किताब था यहाँ पे। एंड नेक्स्ट वीक के लिए टिफनी और नेओमी का मैच होगा। इसके बाद शो पर हमको बैक स्टेज से अंद्रादे और एलए नाइट भी होते हैं, और भाई आज अंद्रादे ने आके बोला कि जो रियल मैन है वो हाथ मिलाते हैं, तूने तो कोई हाथ मिलाया ही नहीं। वो कहते हैं मैं अब तुझे रिस्पेक्ट नहीं करता। और भाई पता नहीं कहाँ, मतलब आपको हो सकता है ना ऐसे स्क्रीन को देखते हुए डर सा लग जाए जिस तरीके से कार्मेलो ने आके एलए नाइट को वो जो प्रोडक्शन वाला बॉक्स है उसके पीछे गिराया अचानक से। भाई एक सेकंड तो एलए नाइट थे स्क्रीन पे, पता नहीं कहाँ गायब हो गया, तो इतनी जोर से आके उन्होंने गिराया। और आज जो है इनका छठा मैच होना था I think Andrade versus Carmelo Hayes के बीच में। इस मैच के अंदर हर एक जो सीक्वेंस है वो आप कह सकते हो वो ऐसा है कि यहाँ पे मैच को खत्म किया जा सकता है। क्या मतलब इसके बाद इस मैच को एक छह के छह मैच लगातार भी देख लोगे ना आप अंद्रादे और कार्मेलो के, क्योंकि अब उन्होंने उसके अराउंड एक स्टोरी भी बना दी है। नहीं है कि matches after matches after matches वैसा वाला हिसाब नहीं कि भाई रेसलिंग बढ़िया दे रहे हैं। एटलीस्ट अब यहाँ पे वो एक स्टोरी भी तो है कि इतने मैचेस हो चुके हैं। बहुत सारे लोग यहाँ पे भी बोलेंगे कि यार मैच ही तो है, लेकिन इसको मैं थोड़ा सेपरेट रखना चाहूंगा बाकी रेसलिंग मैचेस से। भले ही वो अच्छे होते हों, ये भी अच्छा हो रहा है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा डिफरेंस है जो कि आप समझ पा रहे हो स्टोरी लाइन के हिसाब से भी। अब यहाँ पे एलए नाइट आ जाते हैं भाई, तो इसकी वजह से अंद्रादे कहते हैं भाई क्या आ रहा है तो क्यों आ रहा है, पीछे से आके कार्मेलो ने जो पिन कर दिया और जो स्कोर है वो टाई हो चुका है। तीन मैचेस अब कार्मेलो हेज भी जीत चुके हैं और अंद्रादे तो पहले जीत ही चुके थे। अब इनका सातवां मैच है। ट्रिपल एच से इतनी एक्सपेक्टेशन तो नहीं है कि वो उसे पीएलई के अंदर बुक करेंगे, वैसे कायदे से होना तो चाहिए क्योंकि टीवी वीकली टेलीविजन पर अच्छे रेसलिंग मैचेस उन्होंने smackdown में कंसिस्टेंटली दिए हैं, बट देखते हैं क्या होगा यहाँ पे। इसके बाद हमको ये भी दिखा कि अंद्रादे बहुत ज़्यादा गुस्सा भी थे। एलए नाइट ने इस बार बोला हाथ मिलाने के लिए, लेकिन अंद्रादे का गुस्सा आज कुछ ऐसा है कि उनका हाथ मिलाने का मन नहीं है। इसके बाद बैक स्टेज से भी Randy Orton, Kevin Owens and Cody Rhodes का सेगमेंट होता है और Cody Rhodes आके फिर से बोल रहे हैं हाँ भाई चल ये वो। Kevin Owens कहते हैं भाई मुझे अभी बात नहीं करनी इसके, वो कहते हैं मुझे बात करनी ही नहीं है, मेरे को अपने मैच पर फोकस करना है, मुझे अपना भी जो रिंग गियर है रिंग वाले शेप में मतलब कपड़े वपड़े जो भी उनको पहनने वो होंगे। अब Randy Orton को उन्होंने मतलब Kevin Owens ने तो बोल दिया कि भाई Cody Rhodes तू मैच में उंगली मत करना, बट Randy Orton ने बोला कि नहीं भाई अगर टोंगन्स आ गए तो तेरी जरूरत तो हमें है, तो मैं तो चाहूंगा कि तू आ जाए। तो उधर Kevin Owens तो बोल के निकल लिए, इधर Randy Orton ने सेटिंग कर दी कि भाई जरूरत हो तो आ जाना। अब पता था मेन इवेंट में इसी से रिलेटेड भसड़ होगी, अभी आएंगे उस चीज के ऊपर भी, बट पहले मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहूंगा हमारे ट्रिपल एच का। भाई आज उन्होंने फाइनली वीडियो पैकेज दिखा दिया AJ Styles का और अगला जो smackdown का शो है वहां पर AJ Styles का रिटर्न होने वाला है प्रॉपर प्लान के साथ। होपफुली ट्रिपल एच ने सब कुछ प्लान किया होगा, ऐसा नहीं होना चाहिए कि भाई आ गए तो ठीक है देख लिया तुमने तो खुश हो गए। टीवी पे नहीं चाहिए भाई, AJ Styles के साथ अब कुछ करने की जरूरत है, क्योंकि आप कब करोगे भाई, ऐसा साल निकाल दोगे तो फिर तो वो रिटायरमेंट के पास ही पहुंच गए, फिर तो बोलेंगे भाई अब तो बंदा बूढ़ा हो गया, तो मुझे तो नहीं चाहिए भाई। होपफुली नेक्स्ट वीक से एक प्रॉपर स्टोरी लाइन के साथ AJ Styles आ रहे हैं। इसके बाद मिशन वर्सेस पाइपर नेवन का भी मैच था, ये नेक्स्ट वीक के होने वाले डम्पस्टर मैच के लिए प्रिपरेशन हो रही थी। एक वो कैनन बॉल मारने के लिए जो जाती है पाइपर नेवन, उस पर तो मिशन हट गई और मिशन ने जाके फिर जो है मार दिया उधर चेल्सी को भी और एंड में जाके पिनफॉल करके ये वाला मैच जो है पाइपर नेवन के सामने मिशन जीत चुकी है। अब डम्पस्टर मैच के लिए नेक्स्ट वीक के लिए इन्होंने हाइप तो मैं कह रहा हूँ अच्छी खासी थोड़ी बना दी है। आज हमको ये भी अनाउंसमेंट में पता चल गया कि भाई टैग टीम टाइटल मैच होने वाला है ब्लड लाइन के टाइटल्स के लिए लैडर मैच के अंदर, जो कि डिफेंड करेंगे against DIY versus Street Profits. उसका एक अच्छा वीडियो पैकेज सा भी डब्ल्यू डब्ल्यू ने बनाया था। तो अब मेहनत इनकी चल रही है भाई वीकली शोज पर भी चीज़ों को इंपॉर्टेंट दिखाने की, जैसे रॉ में उधर Bronson Reed and Braun Strowman का भी नहीं बना दिया उन्होंने वीडियो पैकेज, तो आज थोड़ी बहुत मेहनत यहाँ पे भी की थी। और अच्छा है कि वीकली शोज पर भी ट्रिपल एच जो है अब इंपॉर्टेंट चीज़ें बना दे रहे हैं। वैसा नहीं लगता कि भाई हर बार पीएलई के अंदर ही वो चीज़ होगी तो वो मैटर करेगी, कई बार वो वीकली शोज में भी वैसा एलिमेंट दे दे रहा है। और अब आता है शो का main event, Kevin Owens and Randy Orton versus Jacob Fatu and Solo Sikoa. Jacob Fatu के मैचेस देखने में एक अलग ही मजा आता है, वो फील होता है कि हाँ भाई अब ये बंदा क्या करेगा।
Randy Orton Fatu जब आमने सामने आते तो उस पर एक अच्छा वाला पॉप भी उनको मिलता है। Solo Sikoa ने एक बढ़िया वाला पोज भी किया था भाई यहाँ पे वो Randy Orton की तरह, जब Jacob Fatu ने उनको गिरा दिया था उनको मॉक करने के लिए। जो Randy Orton टेबल पे पटकते हैं ना, उन्होंने Jacob Fatu को वैसे पटका, लेकिन पटकते ही जो Jacob Fatu है वो खड़े हो गए। बट अब शायद उनको समझ में आ गया होगा कि Randy Orton के जो मूव से अगर उसको सेल नहीं करोगे तो शायद और ज़्यादा पिटाई हो सकती है। इसके बाद लगातार तीन चार बार उन्होंने पटका है टेबल के ऊपर, फिर Solo Sikoa आए तो उनको भी लपेट दिया। अब Kevin Owens ने रिंग साइड पर एक बढ़िया वाला तूफान भी मचाया, क्लोज लाइन उन्होंने मारी, उसके बाद जो रनिंग सेंटोन है वो मारा। पूरा जो गुस्सा है ना सिर्फ वो promos के अंदर, बातों के अंदर, बल्कि Kevin Owens के इस मैच में भी देखा जा सकता था। बट ब्लड लाइन को तो आना ही था डिस्ट्रैक्ट करने के लिए, वो आते हैं, Cody Rhodes इक्वलाइज करने के लिए आते हैं। आरकेओ हमने देखा Randy Orton की तरफ से टामा टोंगा को, Jacob Fatu ने सुपर किक मारी Randy Orton को। इसके बाद अब मैच यहाँ से फिनिश होने को आता है जब Kevin Owens ने स्टनर तो मार दिया Solo Sikoa को, लेकिन Jacob Fatu ने कुछ इस तरीके से जो Cody Rhodes है उनको रेफरी के पैरों में फेंका कि वो बंदा पिन करने के लिए मौजूद नहीं है यहाँ पे। और Kevin Owens कह रहे भाई क्या कर रहा है तू, मतलब क्या चल रहा है तेरा। इतने में Jacob Fatu ने बजा दी सुपर किक्स और उसके बाद जब Solo Sikoa ने पिन किया तो Kevin Owens पिन हो गए और ब्लड लाइन यानी कि Jacob Fatu and Solo Sikoa की जो टीम है वो वाला मैच जीत चुकी है। ब्लड लाइन तो वहां से सरक ली, लेकिन Kevin Owens सच में गुस्से में थे यहाँ पे, उन्होंने धक्का दिया है Cody Rhodes को, उनके मुंह पे भी ऐसे हाथ मारा, मतलब बिल्कुल बेइज्जती करके जैसे होता है ना वैसे करके उन्होंने Cody Rhodes के साथ किया। भाई Randy Orton तुम क्या, मैं कह रहा हूँ भाई अपना साथ छोड़ दो, अच्छे लोगों का साथ छोड़ दो, बुरे लोगों के साथ जाओ, क्योंकि तुम पता नहीं क्या हो गए हो। वो बचा रहे हैं भाई कि अलग हो जाओ, हट जाओ। एंड में वैसे Kevin Owens ने फिर भी हक तो कर दिया कि ऐसा दिखा दिया कि मामला सब कुछ जो है सेटल हो चुका है, लेकिन यहाँ पे Kevin Owens का कैरेक्टर बहुत बढ़िया लग रहा है। अब ऐसा लग रहा है कि भाई बस ये अब Cody Rhodes को बंदा कब पेले। अब सोचो कैसा है, मतलब यहाँ से समझना कैरेक्टर कितना बढ़िया हो सकता है कि सामने बंदा बेबी फेस है, लेकिन लोग यहाँ पे चाह रहे हैं कि ये बंदा बेबी फेस को मारे। और आपको कब ऐसा दिखता है कि यूजुअली तो बेबी फेस के लिए सिंपैथी होती है, लेकिन Kevin Owens ने अपने उस कैरेक्टर के साथ ही ऐसा किया है। आज के smackdown को मैं 3.75 स्टार रेट कर पाऊंगा, क्योंकि और भी बहुत सारी चीजें हो सकती थी, लेकिन ठीक ठाक सही शो था, ज्यादा भी कुछ बहुत अलग नहीं था इसमें। roman reigns नहीं थे आज, लेकिन ट्राइबल चीफ Solo Sikoa जरूर थे। WWE अभी ऐसा थोड़ा करेगी I think, अब नेक्स्ट वीक तो फिर roman reigns होंगे, तो उस हिसाब से फिर ये प्रोग्रेशन और बढ़िया कर सकते हैं बैड ब्लड के टैग टीम मैच के लिए। बाकी ये वीडियो आपको अच्छी लगी भाई तो लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो ऐसी और मस्त वीडियोस के लिए, और तब तक लेते रहो जिंदगी के मजे।